तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम चल रही है कम एज में ही आजकल teenagers को काफ़ी ज़्यादा hair loss देखने को मिल जाता है। जिनकी भी एज 14 है, 14 से लेकर 20 की एज में ही आपको hair loss देखने को मिल जाता है। इससे ऊपर तो होता ही होता है, बट पहले ही बहुत ज़्यादा कंप्लीटली आपको hair loss, बाल्डनेस वगैरह आने लग जाती है, जिसके कारण आप लोग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग जाते हो। तो आज की वीडियो में कंप्लीटली इस पर बात करेंगे कैसे teenagers इससे बच सकते हैं, आपको क्या ध्यान रखना चाहिए। मेरे पास काफ़ी सारे मैसेज आते हैं, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देते चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो कम एज में hair loss होने के काफ़ी सारे रीजंस रहते हैं, ठीक है। मेरा भी 20 की एज के आसपास hair loss स्टार्ट हुआ था, बट कुछ ना कुछ रीजन रहते हैं जो हमें नहीं पता होता, teenagers को तो बिल्कुल नहीं पता होता। फिर डॉक्टर के पास जाते हैं, वो क्या आपको सीधा मिनोक्सिडिल दे देते हैं। बहुत से नेचुरल ट्रीटमेंट रहते हैं, नेचुरली आप उनको ट्रीट कर सकते हो, अपने hair loss को कंट्रोल कर सकते हो। मेनली कम एज में hair loss होने का कारण यही रहता है, आपकी डाइट अच्छी नहीं होगी, ठीक है, या आपकी स्कैल्प में डैंड्रफ इन्फेक्शन हो रहा है, इन रीजन्स के कारण ही आपको hair loss देखने को मिलता है। या ऑयलिंग बहुत ज़्यादा आप कर रहे हो, घर वालों ने बोल दिया हेयर रीग्रोथ होने लग जाएगी अगर तू ऑयलिंग काफ़ी ज़्यादा करेगा, इस चक्कर में आपकी स्कैल्प खराब होने लग जाती है। तो ये सब गलतियां teenagers ज़्यादा करते हैं, बट hair loss होने के काफ़ी सारे रीजंस रहते हैं। साथ में स्मोकिंग भी एक रीज़न रहता है, और अगर आप कोई बाहर सिटी में जा रहे हो वहाँ के पानी के कारण भी आपको शेडिंग वगैरह देखने को मिल सकती है। तो मेन hair loss के रीज़न जो रहते हैं उन पर मैं अलग वीडियो करूँगा, कॉज ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव या इसके आसपास रीज़न रहेंगे, बहुत सारे रीज़न रहते हैं hair loss के। तो वो रीज़न आपको पढ़ लेना है, सबसे पहले वो वीडियो देख लेनी है आपको, आपको समझ आना है कि आपके hair loss का क्या रीज़न है, इसलिए वो वीडियो देख लेना। अब मेरे पास बहुत से लोग मैसेज कर रहे हैं, teenagers मैसेज कर रहे हैं, मैं खुद हैरान हो रहा हूँ। 14 की एज तक के पर्सन मुझे बोल रहे हैं कि भैया हमारा hair loss स्टार्ट हो गया। अब मुझे लगता है कि नॉर्मल है, फिर मैं उनको बोलता हूँ पिक सेंड करना, अपनी पिक सेंड करते तो उनके तो बालनेस आ रखी होती है, पीछे से बाल जा रहे हैं या पैचेस से आने लग जाते हैं, ये चीज़ें देखने को मिल रही है। और 17 की एज वाले मिनोक्सिडिल यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास अभी कुछ दिन पहले ही मैसेज आया था जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, 17 की एज वाला पर्सन था, उसको डॉक्टर ने मिनोक्सिडिल दे रखी है। उसके मैंने बोला कि हेयर्स दिखाना एक बार, मुझे लगा कि मिनोक्सिडिल यूज़ नहीं करनी चाहिए थी उसे। तो उसके जब मैंने हेयर्स देखे उसको वैसे 2 मंथ्स हो गए थे, अब 2 मंथ्स में तो शेडिंग भी होने लग जाती है, तो ज़्यादा गैप देखने को मिल जाता है। तो मैंने उसके हेयर्स देखे, मैं कहा यार अब तो गैप ही काफ़ी ज़्यादा आ गया, तो अब मिनोक्सिडिल कंटिन्यू रखनी पड़ेगी। हाँ, कुछ डॉक्टर छुड़वा देते हैं मिनोक्सिडिल को यूज़ करवा के, बट कुछ डॉक्टर कंटिन्यू यूज़ करवाते हैं। तो ऐसे चक्कर में अगर आप फंस गए तो फंसे ही रह जाओगे। तो इसलिए खुद को ट्रीट करना आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए आप क्या चीज़ें यूज़ कर रहे हो। और सबसे ज़्यादा क्या मतलब आपका hair loss होने का रीज़न रहता है teenagers का, हेयर प्रोडक्ट का यूज़ करना, हेयर स्ट्रेटनिंग करवाना, ठीक है, स्मूथनिंग करवाना, क्रेटिन करवाना, और बहुत सी चीज़ें रहती है, हेयर ड्रायर यूज़ करना, हेयर प्रोडक्ट यूज़ करना, वैक्स वगैरह, जेल वगैरह यूज़ करना, इसके कारण आपको hair loss देखने को मिल सकता है। मैंने पर्सनली ये सभी चीज़ें कर रखी है, मुझे पता है ये कितना ज़्यादा हार्म करती है आपके हेयर्स को नहीं, आपकी स्कैल्प को भी हार्म करती है। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए। अब आपका ये क्वेश्चन होगा कि भैया हमारा तो चलो मान लो अब hair loss हो रहा है तो अब हम क्या करें।
तो देखो आप या तो आपकी स्कैल्प को देखो, सबसे पहले आपकी स्कैल्प में डैंड्रफ है या नहीं है। अगर आपकी स्कैल्प में डैंड्रफ इन्फेक्शन हो रहा है तो उसका ट्रीटमेंट आपको लेना चाहिए। डॉक्टर के पास जा सकते हो, डॉक्टर को सिर्फ यही बोलना कि डैंड्रफ का ट्रीटमेंट दे दे, ठीक है। डैंड्रफ का ट्रीटमेंट ले सकते हो उस टाइम पे आप, डैंड्रफ चला जाएगा, धीरे धीरे आपके हेयर्स आने लग जाएंगे। डाइट को अच्छा रखना, डाइट की मैंने वीडियो कर रखी है, वो वीडियो जरूर देख लेना, डाइट बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अब ऐसा भी नहीं कि तीन दिन में ही आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे या वन मंथ या टू मंथ्स में रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे, थ्री से सिक्स मंथ से एट मंथ तक लग सकते हैं आपको नेचुरली रिजल्ट्स आने में, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना। और ये मार्केट में मिलने वाले शैम्पू यूज़ करना बंद कर दो, ठीक है, जिनमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स रहते हैं, वो शैम्पू बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने। अब आप लोगों को मैंने बोला केमिकल्स वाले शैम्पू यूज़ नहीं करने, अब आपको अपनी स्कैल्प का भी नहीं पता किस टाइप की क्या स्कैल्प है, तो आप कोई भी उठा के ऑनलाइन सर्च करने लग जाओगे, भैया कोई मतलब, या मुझसे पूछने लग जाओगे, ऑनलाइन भी सर्च करने लग जाओगे कि कोई नेचुरल केमिकल फ्री शैम्पू, तो अब आप वो उठा लोगे, ठीक है। कोई भी शैम्पू, आपको पता नहीं आपकी स्कैल्प कौन सी है, क्या टाइप है आपकी स्कैल्प का, आपको कौन सा शैम्पू यूज़ करना चाहिए, तो ऐसी गलतियाँ मत करना आप बिल्कुल भी, खुद से कोई शैम्पू उठा लोगे। सबसे पहले स्कैल्प को समझ लेना, उसके बाद शैम्पू सर्च कर सकते हो। डैंड्रफ है, डैंड्रफ के लिए शैम्पू ले सकते हो। hair fall है, डैंड्रफ नहीं होता, एंटी hair fall शैम्पू आते हैं, वो यूज़ कर सकते हो। तो मेरा प्लान भी अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो, जिनको hair loss हो रहा है, कम एज में hair loss हो रहा है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। मैं पहले ही बता दूं आपको टाइम लगेगा, ठीक है, हेयर रीग्रोथ होने में आपकी टाइम लगता है। ऐसा नहीं कि आज कुछ आप यूज़ कर रहे हो, मैंने बोला तो यूज़ करोगे, एक या दो महीने में रिजल्ट्स मिल जाएंगे। मैं गारंटी लेता हूँ आपके कोई भी रिजल्ट्स नहीं ला के दे सकता वन से टू मंथ्स के अंदर, इस बात का ध्यान रखना। अगर कोई बोल रहा है इस वजह से रिजल्ट्स आ जाएंगे तो वो बिल्कुल झूठ बोल रहा है आपको। और लास्ट हेयर ऑयल भी आप ऐसे वैसे यूज़ मत किया करो जो मार्केट में आते हैं, डाबर का आ गया, ठीक है, सीधा ही नेम ले रहा हूँ मैं, डाबर का आ गया है, कोई भी बोल रहा है इससे आ जाएंगे, इंदुलेखा यूज़ कर ले इससे ऐसा आ जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। ना ही प्याज प्यूज लगाने लग जाए करो आप घर पे देख के। ऑनलाइन आपने देख लिया कि प्याज लगाने से hair loss रुकता है, बहुत ज़्यादा वीडियोज़ वायरल है, तो मैं प्याज लगा लेता हूँ। ऐसी गलतियाँ मत करना, अपनी स्कैल्प को समझ लेना सबसे पहले, नहीं तो प्लान ज्वाइन कर लेना। मैंने व्हाट्सएप नंबर दे रखा है मेरा अबाउट में, वो पेड प्लान रहेगा, अगर ज्वाइन करना है कर सकते हो, नहीं तो डॉक्टर को दिखा लेना, डॉक्टर के थ्रू आप ट्रीटमेंट ले सकते हो कोई भी। और बाकी मैंने एक रिजल्ट्स की वीडियो भी शेयर कर रखी है नेचुरली, जिनका मैंने हेयर रीग्रोथ करवाई थी, और भी काफ़ी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, उनके रिजल्ट्स भी धीरे धीरे इस चैनल पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे साथ जुड़े रहना, सब्सक्राइब करके रखना, ऐसी और बहुत सी वीडियोज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई भी queries रहती है तो आप मुझे यहाँ पे पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।